ट्रॉम्प की उम्मीदवारी तै दावेदारी के करीब ट्रॉम्प क्रूज ने छोड़ा मैदान रिपबलिकन दावेदारी के करीब ट्रॉम्प अमेरिका में राष्ट्रपती पत की उमीदवारी के लिए रिपब्लिकन दावेदारी की लड़ाई अब निरनायक दोर में पहुँच चुकी है डुनाल ट्रम्प अब रिपब्लिकन पार्टी की ओर से उमीदवार बनने के बेहत करीब है क्योंकि उन्हें इंडियाना में अपने निकट प्रतिद्वन्धी टेट क्रूस के खिलाफ बड़ी जीत मिली उमीदवारी के लिहास से इंडियाना के प्राइमरी नतीजों को बेहत एहम माना जा रहा था अमेरिकी टीवी चैनलों ने न्यू यॉक के अरपपती कारोबारी ट्रॉम को जल्दी विजेता के तौर पर दिखाना शुरू कर दिया इंडियाना प्राइमरी चनाव में ट्रॉम को 50 वीजदी से ज़्यादा वोट मिले इस तरह डोनाल ट्रॉम ने टेकसस सेनेटर टेड क्रॉस को पचार दिया समचार चैनलों की माने तो टेड क्रॉस ने इसी हार के साथ अपना भियान खत्म कर दिया और रेस से बाहर हो गए इसके बाद ही ट्रॉम के लिए आगे का रास्त और आसान हो गया है वहीं बर्नी सैंडर्स ने अपनी डेमोक्रेट प्रतिद्वन्दी तिलेरी क्लिंटन को हरा कर इंडियाना प्राइमरी चनाव में जीत हासिल कर ली गौर तलब है कि ये चनाव टेट क्रूस के लिए भी बेहत खास्ता जिसके लिए उन्होंने अपना सब कुछ नाव पर लगा दिया था एनमर न्यूस की रिपोर्ट